हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. आज हम बात करेंगे कि आ, ऐसी क्या प्रॉब्लम है कि जो मैन CONDOM यूज़ नहीं करना चाहते और मोस्ट ऑफ द केसेस में देखा जाता है कि एक टैबू है या फिर अंधविश्वास है या CONDOM को यू, का यूज़ है उसको लेके कुछ इंसान की अपनी कोई मर्दानगी वाली बात हो सकती है या फिर कुछ उसके पीछे कुछ धारणाएँ हो सकती हैं, कुछ ट्रेडिशन हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन मैं आपको एक बात क्लियरली बता दूं कि यदि आप CONDOM यूज़ नहीं करते हैं तो आप बहुत बड़े रिस्क पे हैं। ये मैटर नहीं करता कि आप किसके साथ इंटीमेट हो रहे हैं। CONDOM यूज़ करना बहुत ही हेल्दी प्रैक्टिस है और ना केवल हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से बल्कि कुछ केसेस में देखा गया है, हमारे कुछ पेशेंट में हमने ये स्टडी की और हमारे पास एक क्लिनिकल डेटा भी है कि बहुत सारे लोगों को जो एंजाइटी का प्रॉब्लम था, एक फियर था कि भाई कंसीव ना हो जाए, हमें अभी बच्चा नहीं चाहिए, ये सेफ़ टाइम है या नहीं, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, बाहर रिलीज़ करना है, तो ये एक प्रेशर, ये एक फियर और ये एक आपने स्ट्रेस, तनाव ले लिया sex के दौरान, जिससे बहुत सारे लोगों को बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती थी और कुछ केसेस में परफॉर्मेंस एंजाइटी डेवलप हो गई। तो परफॉर्मेंस एंजाइटी को काफ़ी हद तक CONDOM यूज़ करके कम किया जा सकता है, पहली बात। दूसरी बात, यदि ड्यूरेशन आपका कम है तो आप अच्छी क्वालिटी का डोटेड CONDOM यूज़ करिए। आ, कुछ केसेस में देखा गया है कि आपके टाइम को काफ़ी हद तक आ, लगभग डबल आ, कर दिया जाता है CONDOM के यूज़ के द्वारा। तो आप CONDOM यूज़ करिए, उससे आपको बहुत पॉजिटिव बेनिफिट होंगे। और आ, sex एक दिमागी व्यायाम है, एक हार्मोनल, एक दिमागी एक्सरसाइज है, उसका आपकी फिज़िकल पावर से बहुत ज़्यादा कुछ लेना देना नहीं है। CONDOM के इस्तेमाल करने से आपके pleasure में, आपके सिक्रीशन में और आपका जो sex की जो प्रक्रिया है उसमें कोई बदलाव नहीं होता है, क्योंकि हम मैस्टरबेट करते हैं तब भी हम रिलीज़ ही करते हैं, तब हम नाइटफॉल होता है तब भी सिक्रीशन ही होता है, और जब हम sex करते हैं तब भी सिक्रीशन ही होता है। तो इन तीनों कंडीशंस में आपको pleasure की अनुभूति इसलिए होती है, आप उसको एंजॉय इसलिए करते हैं कि आपकी बॉडी के जो sex हार्मोन्स हैं वो एक्टिवेट होते हैं और आपकी बॉडी से उस एक्टिवेशन के कारण, उस प्रोसेस के कारण आपके जो स्पर्म है एक प्रोसेस के थ्रू बाहर निकलते हैं। यानी जो सिक्रीशन है वही आपके ऑर्गाज्म का सबसे मुख्य कारण है।
अब वो CONDOM आप पहन के सिक्रीट हो रहे हैं या बगैर CONDOM के सिक्रीट हो रहे हैं, उससे कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन कुछ लोगों को आदत होती है कि वो बगैर CONDOM के sex करते हैं, तो फिर जब वो CONDOM यूज़ करते हैं तो उन्हें थोड़ा सा चेंज लगता है, बदलाव लगता है। लेकिन वो कुछ टाइम होगा, टेन टू ट्वेंटी टाइम्स या दो चार बार, उसके बाद आप फील करेंगे कि आप CONDOM के साथ कंफर्टेबल फील करेंगे, सेफ सिक्योर रहेंगे, हाइजीन का इशू नहीं रहेगा, बीमारी का डर नहीं रहेगा, प्लस कंसीविंग का डर नहीं रहेगा। और CONDOM यूज़ करना एक बहुत अच्छा मॉडर्न स्टेप है। जो लोग पढ़े लिखे हैं, मैच्योर हैं, मॉडर्न हैं, आ, वो यदि CONDOM यूज़ करते हैं तो उनकी कोई मर्दानगी कम नहीं हो जाती उसमें, या कोई आदमी यदि CONDOM यूज़ करता है तो वो कम आदमी नहीं हो जाता है। CONDOM के इस्तेमाल से आप दोनों पार्टनर के बीच में आपकी जो केमिस्ट्री है वो अच्छी बनी रहेगी, अनवांटेड प्रेगनेंसी नहीं आएगी, जो एक दूसरे इंसान को जो इन्फेक्शन होते हैं वो सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज़ हो सकते हैं और दूसरे भी डिसीज़ हो सकते हैं, फंगल हो सकता है, लिक्यूरिया हो सकता है, एसटीडी हो सकता है, एचआईवी हो सकता है। ये सब एक दूसरे पार्टनर से एक दूसरे को जो ट्रांसफ़र होने का रिस्क है वो भी कम हो जाएगा। उससे और एक बड़ा और भी फ़ायदा होगा कि आप फियर फ्री sex को एंजॉय कर पाएंगे, अच्छे से इन्वॉल्व हो पाएंगे। तो I personally request, I personally advise as a doctor to all of you, please use a condom and the make sure आप sex से पहले ये मेक श्योर करें कि आपके पास CONDOM होना चाहिए। uh, उसके बाद बात आती है कि भाई uh, औरत कुछ प्रोटेक्शन ले या आदमी प्रोटेक्शन ले। इस पे भी बहुत बड़ा आर्गूमेंट है। क्लिनिक में मैंने देखा है कि आदमी औरत दोनों एक दूसरे से आर्गूमेंट में उलझ ही जाते हैं कि भाई मैं क्यों यूज़ करूं, आदमी कहता है मैं क्यों यूज़ करूं, औरत कहती है मैं क्यों कुछ क्यों लूं। तो मैं इसको यदि वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखूं तो आदमी का CONDOM यूज़ करना ज़्यादा रिलेवेंट है, ज़्यादा साइंटिफिक है और ज़्यादा फ़ायदेमंद है कंपैरेटिवली एक फ़ीमेल का CONDOM यूज़ करना। फीमेल condoms एक तो proper relevant proper condoms available नहीं है, दूसरा उससे प्रॉपर प्रोटेक्शन होता भी नहीं है, तीसरा यदि आ फीमेल कोई दवाई लेती है, इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल लेती है या रेगुलर पिल भी वो खाती है, तो वो एक पिल हार्मोन्स है और हार्मोन्स की दवाइयाँ, हार्मोनल स्टीरॉइड का अपने साइड इफ़ेक्ट होते हैं। ब्रेस्ट में टेंडर बन सकता है, कैंसर हो सकता है, ओबिसिटी आ सकती है और भी बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स हैं फीमेल्स को हार्मोनल पिल लेने के बाद स्टार्ट होते हैं। तो बेटर है ये कि आदमी CONDOM यूज़ करे, that is a scientific, that is a relevant और ये दोनों के फ़ायदे में है और इससे आपकी बहुत सारी समस्याएं हल भी हो जाएंगी। तो आई जस्ट रिक्वेस्ट अगेन कि आप सब CONDOM यूज़ करें और इस टैबू से बाहर निकलें। Thank you very much and take care.